Hello guys, welcome back to my channel skill improvement. हाँ तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोग को बहुत बड़ी अपडेट्स की बताने वाला हूँ, जो कि अमेज़न रिक्वायरमेंट्स की तरफ से अमेज़न में जॉब वैकेंसीज निकली है, जिसमें आप लोग ट्वेल्थ के स्टूडेंट से अप्लाई कर सकते हो, Diploma के स्टूडेंट से अप्लाई कर सकते हैं, अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट that is BTech के भी स्टूडेंट से अप्लाई कर सकते हैं और पोस्ट ग्रेजुएट मतलब कि एमटेक के भी स्टूडेंट से अप्लाई करते हैं। बेसिक सिंपल ग्रेजुएशन भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं बेसिकली। और खास करके ये सारे वैकेंसीज फ्रेशर्स के लिए और एक्सपीरियंस दो दोनों के लिए है, तो उसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अपने फ्रेंड्स के भी साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि वो भी अगर फ्रेशर्स है या एक्सपीरियंस है तो इसमें अप्लाई कर सके और जॉब अमेज़ॉन में जॉब ले सके। तो वीडियो में आप लोग को सारे कुछ डिस्क्राइब करके बताने वाला हूँ, एलेबरेट करके, और साथ ही में आप लोग को अप्लाई करके भी बताने वाला हूँ। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आप लोग चैनल पर विजिट करके भी देख सकते हैं, मैंने बहुत सारी अपडेट्स डाल चुकी है, जो कि free certification courses, free internship की डिटेल्स मिल जाती है आप लोग को, फ्री स्कॉलरशिप भी मिल जाती है आप लोग को। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। तो बढ़ते हैं वीडियो की ओर। तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप लोग को इस पेज पर आ जाना है। तो सबसे पहले आप लोग कैप्चा वेरीफाई करना होगा या फिर आप लोग को एक रोबोट वेरीफाई करना होगा, तो इस पर आप लोग क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा, आप लोग का तो वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आप लोग का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा, आप लोग देख सकते होंगे। बेसिक से डिटेल्स भरनी है और यहाँ पर आप लोग की जो जॉब रोल रहने वाली है वो वर्चुअल टेक्निकल सपोर्ट रहने वाली है और इसकी जॉब लोकेशन हैदराबाद होगी, बट आपको ट्रेनिंग के लिए वन मंथ के लिए हैदराबाद जाना होगा। उसके बाद आप लोग वर्क फ्रॉम होम बेसिकली कर सकते हो। अगर आप लोग को जिसकी डिस्क्रिप्शन देखनी है, जॉब वैकेंसी, जॉब की डिटेल्स देखनी है, तो इस पर आप लोग क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। तो मैं कुछ कुछ डिटेल्स बता देता हूँ, यहाँ पर आप लोग क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं कस्टमर सपोर्ट्स का यहाँ पर आप लोग को जॉब वैकेंसीज है, जिसमें आप लोग को मेल वगैरह और कुछ जो उसमें टोकन जनरेट की जाती है वो आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर सीधा क्लियर लिखा हुआ है कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं virtual technical support VTS work from home भी आप लोग को दिया जा सकता है इंडिया पे। तो ये आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा मौका है अमेजॉन की तरफ से, जिसमें आप लोग को वर्क फ्रॉम होम का मौका मिलेगा और इसकी सैलरी भी आप लोग अनबीटेबल है। आप लोग देख सकते हो थर्टी थाउजेंड से फोर्टी फाइव थाउजेंड की सैलरी इसमें रहने वाली है। आप लोग देख सकते हैं स्किल्स रिक्वायरमेंट से कि आप लोग को पेशेंस से काम रहना होगा, सेल्फ डिसिप्लिन से और कुछ M S Excel, M S Word की कुछ नॉलेज होनी चाहिए आप लोग को, और अपने काम को प्रायोरिटी ज़रूर दीजिएगा। इसमें यही चीज़ स्किल्स में रिक्वायरमेंट्स और, और बेसिकली गुड कम्युनिकेशन स्किल्स है आप लोग के लिए, जो भी आपका कम्युनिकेशन है आप लोग कस्टमर से बेसिकली कम्युनिकेट ईजिली कर पाओ और अपने स्किल्स को भी यहाँ पे इम्प्रूव कर सको। और एक चीज़ दिया गया है दोस्तों यहाँ पर, अगर आपके पास टाइपिंग स्किल्स बहुत अच्छी है तो भी आप लोग यहाँ पर आप लोग को प्रेफरेंस हो सके, मिल सके, और आप लोग को माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक वगैरह इस सब ये सब पे फ्रीली काम आना चाहिए। आप लोग देख सकते हैं प्रीफरली क्राइटेरिया दिया गया है, तो इसमें बेसिकली सिक्स मंथ्स की अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको ज़्यादा प्रीफर किया जाएगा बेसिकली। और इंटरनेट कनेक्टिविटी अगर आपके पास है अपने पास तो आप लोग को भी प्रीफर किया जाएगा इसमें बेसिकली। और कस्टमर सपोर्ट भी आप लोग देख सकते हैं, फोकस आपका जो है वहाँ पर डिटेल्स दिया गया, आप लोग रीड कर लीजिएगा बेसिकली पूरा।
बहुत सारी डिटेल्स आप लोग को मिल जाएगी इस पीडीएफ या फिर आप लोग वेबसाइट पे। और यहाँ क्वालिफिकेशंस रिक्वायर्ड भी आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर जो आप लोग की tenth plus two and any graduate students apply कर सकते हैं। रोटेशनल्स यहाँ पर आप लोग की जो शिफ्ट रहेगी और बेनिफिट्स भी आप लोग देख सकते हैं। मील कार्ड भी आप लोग को मिलेगी बेसिकली, ओटी वगैरह बहुत कुछ आप लोग को मिलेगा। आप लोग अमेजॉन के बारे में तो बेसिकली सब कोई जानते ही होंगे, उनसे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग को रीड कर लीजिएगा। यहाँ पर भी बहुत कुछ आप लोग को मिल जाएगा। तो मैं चलिए अप्लाई करके आप लोग को बताता हूँ किस टाइप से आप लोग को अप्लाई करना है। बेसिकली नॉर्मल से डिटेल्स आप लोग को फिल करनी है। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग देख सकते हैं अपनी पर्सनल डिटेल्स आप लोग को फिल करनी है, जिसमें अपना नेम फिल करना है, लीगल नेम आप लोग को फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और मिडिल नेम भी आप लोग को फिल करना है। ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर आप लोग बेसिकली अपना दीजिएगा और कोई भी गलती नहीं कीजिएगा इसमें बेसिकली। और उसके बाद आप लोग अल्टरनेटिव फ़ोन नंबर भी आप लोग को देना है, डेट ऑफ बर्थ भी देना है आप लोग को। उसके बाद यहाँ पर जेंडर लैंग्वेज भी आप लोग को फिल करना है, जो भी क्या आपके मदर टंग हो वो आप लोग यहाँ पर फिल कीजिएगा। अदरवाइज यहाँ पर आप लोग जो भी होगा, अगर आपका जो होता है लैंग्वेज अगर यहाँ पर नहीं मिले तो आप लोग हिंदी फिल कर लीजिएगा बेसिकली। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं प्रीफरली लैंग्वेज आपसे पूछा गया कि आप लोग कौन सा प्रोफेशनली यूज़ करते हो या फिर आप लोग को कौन कौन सा लैंग्वेज आता है वो आप लोग फिल कर दीजिएगा। तीन लैंग्वेज आपसे पूछा गया है। उसके बाद डिसेबिलिटी तो बेसिकली अगर है तो फिल कर दीजिएगा। सिटीजनशिप भी आप लोग को फिल करना है जो कि इंडिया से, तो अगर आप अदर से है तो अदर से फिल कर सकते हैं बेसिकली। उसके बाद एड्रेस आप लोग को फिल करना, आपका होम टाउन का एड्रेस आप लोग को फिल करना है। उसके बाद करंट सिटी भी आपसे पूछा गया तो आप लोग करंट सिटी भी आप लोग डाल सकते हो जो आप लोग जहाँ पर अभी हो। उसके बाद करंट स्टेट स्टेट्स भी आप लोग पिन कोड आप लोग को फिल करना है और आप लोग को यहाँ पर जो भी आप लोग का दिया गया है उसको करेक्ट फिल कीजिएगा। और यहाँ पर एक पॉइंट दिया गया है कि आप लोग रीलोकेट होना चाहते हो तो आप लोग देख लीजिए, अगर आप लोग को रीलोकेट होने का मन है तो आप लोग उसमें यस फिल कीजिएगा, नो फिल कीजिएगा। जो आप लोग को फिल करना है वो आप लोग फिल कर सकते हैं। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो हायर एजुकेशन पूछा जाएगा। हायर एजुकेशन में देख सकते हैं post graduate, under graduate, three year diploma, twelfth और Diploma के लिए और टेंथ के लिए भी आप लोग फिल कर सकते हैं। उसके बाद एक्सपीरियंस कैंडिडेट भी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अगर आप फ्रेशर्स है तो फ्रेशर्स फिल कर लीजिएगा, अदरवाइज अगर आप एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस भी फिल कर सकते हैं। अदर डिटेल्स भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जो आपकी अदर डिटेल्स है वो आप लोग फिल कर लीजिएगा। आप लोग रीड कीजिएगा तो आपको पता चलेगा बेसिक डिटेल्स जो कि आपसे रिलेटेड होगी और ये आप लोग को फिल कर लेना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो डॉक्यूमेंट्स आप लोग को अपलोड करना है। पैन कार्ड मैंडेटरी है, इसमें पैन कार्ड आप लोग को जरूर अप्लाई करना है, फिल करना है। और आप लोग के पास यहाँ पर आधार कार्ड भी आप लोग को फिल कर लेना है। पैन कार्ड अगर नहीं भी है तो भी काम चल सकता है दोस्तों, बट आधार कार्ड मैंडेटरी, आप लोग को आधार कार्ड जरूर फिल करना है। पासपोर्ट साइज आप लोग को फोटो भी अपलोड करना है जिसकी साइज़ मैक्सिमम थ्री एम बी की होनी चाहिए आप लोग को। और यहाँ पर जो फॉर्मेट भी एक्सटेंशन दिया हुआ है J P G, J P E G पे और पी एन जी पे आप लोग को अपलोड करना है। उसके बाद आप लोग चेकबॉक्स पे आप लोग को क्लिक करना है। यहाँ पर चेकबॉक्स दिया गया है, इस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को सबमिट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर चेकबॉक्स ये भी आप लोग का कैप्चा पे फिल करके उसके बाद आप लोग को सबमिट पे क्लिक कर देना है दोस्तों।
ये टोटल रही अप्लाई करने का प्रोसेस, तो इसमें आप लोग बेसिकली अप्लाई कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इसमें अप्लाई कर सके, फ्रेशर्स भी इसमें बेसिकली अप्लाई कर सकते हैं। आप लोगों ने देख ही दिया। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो। वीडियो के अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।